Hello friends, how are you? Surendra study solution में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं ज्योग्राफी ऑफ हरियाणा। पिछले कुछ समय से बच्चों की डिमांड थी, सर haryana geography भी लेके आइएगा, वही हम आपके लिए लेकर आए हैं और कुछ पॉइंट आउट भी कराएंगे जो आप गलती से पढ़ लेते हैं किताबों में और ऑनलाइन साइट्स पे या यूट्यूब पे पढ़ लेते हैं, जहां पर पढ़ाया haryana geography जा रहा होता है और फैक्ट वहां पर इंडियन ज्योग्राफी का बाय मिस्टेक लग जाता है, लेकिन उसे एडिट नहीं किया जा सकता, जिससे बच्चे उसे गलत पढ़ लेते हैं और पेपर में उसे गलत ही करके आते हैं, फिर डाउट में जाते हैं। अब बात करते हैं हरियाणा कैसे आसान बनने जा रही है आपके लिए। haryana geography बड़े आसान तरीके से बताएंगे। स्पिनर, हरियाणा का मैप बनाने में कुछ बच्चे कतराते हैं, तो बड़े अच्छे तरीके से बनाएंगे। यहाँ पर स्पिनर जैसी शेप है हरियाणा की, आप देखेंगे तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर लाइक ए स्पिनर जैसी शेप नजर आने वाली है हरियाणा की। तो एक स्पिनर बना देंगे तो उससे आपका हरियाणा बन जाएगा। अब बात करते हैं हरियाणा की जो भौगोलिक आकृति है वो कितने अक्षांश देशांतर तक है। भारत की देखते हैं सबसे पहले इंडियन ज्योग्राफी में, जो भारत का दक्षिणी हिस्सा है वहां से 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश नॉर्थ latitude गुजरता है और उत्तर से जो गुजरता है 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश गुजरता है। तो भारत 8 से 37 तक लगभग, समथिंग को छोड़ देंगे तो लगभग कितने डिग्री, 30 डिग्री तक फैला हुआ है। भारत उत्तर से दक्षिण में 30 डिग्री अक्षांश तक फैला हुआ है। फिर बात करते हैं पश्चिम में जो भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है, 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर और यहाँ पर है 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। तो देशांतरीय विस्तार भी जब देखेंगे तो भारत का पूर्व से पश्चिम तक जो विस्तार बनेगा वो भी लगभग कितने डिग्री बनेगा, 30 डिग्री। तो भारत का जो विस्तार बना वो 30 डिग्री अक्षांशीय और 30 डिग्री देशांतरीय विस्तार बना। लेकिन यही मिस्टेक हो चुकी है आपकी ऑनलाइन पे। क्या हो चुकी है कि वहां पर हरियाणा का मैप जो दिया गया है उसका जो विस्तार बताया गया है वो 30 बाई 30 बताया गया है, जो किसका है, इंडिया का है। आइए बात करते हैं हरियाणा का कितना है। फिर यहीं पर देखेंगे हरियाणा, तो जब हरियाणा का मैप देख रहे हैं आप तो भारत के बीचों बीच एक जानते होंगे आप एक कौन सी रेखा गुजरती है, 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश कर्क रेखा गुजरती है। और हरियाणा का जो मैप देख रहे हैं आप वो कहाँ पर है हरियाणा, ये नोट है आपका यहाँ पर। इसका मतलब आपका हरियाणा कर्क रेखा से उत्तर में है, दक्षिण में नहीं है। तो वो 24, 25, 26, 27 ये हो सकता है, 22 नहीं हो सकता है। तो बात करते हैं हरियाणा का जो मैप, तो भारत के नीचे से जो आप देखा था हरियाणा का जो हिस्सा बनेगा वो दक्षिणी विस्तार जो होगा हरियाणा का वो लगभग 27 डिग्री से थोड़ा ऊपर है। तो देखते हैं एग्जैक्ट कितना है, वो 27 डिग्री 39 मिनट उत्तरी अक्षांश है। फिर भारत जो हरियाणा का उत्तरी हिस्सा देखते हैं वो लगभग 30 डिग्री से थोड़ा ऊपर है, तो एग्जैक्ट कितना है वो 30 डिग्री 35 मिनट उत्तरी अक्षांश है। तो लगभग आपने देखा 27 होती, समथिंग को छोड़ देते हैं तो लगभग कितना, तो हरियाणा का उत्तर से दक्षिण में जो विस्तार बना वो कितने डिग्री अक्षांश बना, 3 डिग्री अक्षांश बना।
फिर बात करते हैं देशांतरीय। हरियाणा का जो पश्चिमी हिस्से से जो देशांतर रेखा गुजरती है, वो लगभग चौहत्तर से थोड़ा सा ज़्यादा गुजर रही है। वो कितनी है? चौहत्तर डिग्री अट्ठाईस मिनट पूर्वी देशांतर। और जो पूर्वी हिस्से से गुजर रही है, वो है सतहत्तर डिग्री। तो मतलब सतहत्तर से थोड़ा सा समथिंग एक्स्ट्रा एग्जैक्ट कितना है? सतहत्तर डिग्री छत्तीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो हरियाणा का देशांतरीय विस्तार पूर्व से पश्चिम, ये भी कितने डिग्री बना? चौहत्तर में से सतहत्तर में से चौहत्तर गया तो कितना हो गया? तो हरियाणा का जो विस्तार बना वो तीन डिग्री अक्षांश से तीन डिग्री देशांतरीय विस्तार बना, जो ये मिस्टेक हमने ढूंढी थी वो आपके सामने प्रस्तुत कर दी। तो इंडिया का कितना था? तीस बाई तीस, हरियाणा कितना हो गया? तीन बाई तीन हो गया। तो आशा करते हैं आपको ये याद रहेगा कि अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार हरियाणा का कितना होता है। अब बात करते हैं जो हरियाणा है वो एरिया का कितना, क्षेत्रफल कितना है। हरियाणा का क्षेत्रफल है बयालीस चौवालीस हजार दो सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर, तो double four two one two ये क्षेत्रफल है, जिसे हम सत्रह हजार सत्तर स्क्वायर मील भी कह सकते हैं। मील में कितना है? सत्रह हजार सत्तर स्क्वायर मील है। और रैंक जो है हरियाणा का, जो पूरे भारत के अंदर सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला राज्य कौन है, तो आप जानते हैं राजस्थान है। वैसे ही तो भारत में पहला नंबर वन कौन हुआ? राजस्थान हुआ। तो हरियाणा कौन से नंबर पे आया? हरियाणा इक्कीसवें नंबर पर आया। तो हरियाणा क्षेत्रफल में इक्कीसवें नंबर पर आता है। फिर बात करते हैं जनसंख्या, पॉपुलेशन। टोटल पॉपुलेशन जो है यहाँ पर जो देख पा रहे हैं आप, <clears throat> ये आप देखेंगे ये हजार को नोट करता है, ये लाख को डिनोट करता है और ये दस लाख को डिनोट करता है। तो यहाँ पर देखेंगे आप दो हजार दो सौ तिरपन लाख दो सौ तिरपन लाख तिरपन हजार इक्यासी हरियाणा की पॉपुलेशन है। और जो कौन से नंबर पे है हरियाणा पॉपुलेशन के हिसाब से? अठारहवें पे। तो भारत में नंबर वन कौन है पॉपुलेशन में? जैसे नंबर वन पे यूपी है, तो हरियाणा कौन से नंबर पे है पॉपुलेशन में? अठारहवें नंबर पे। तो हरियाणा पॉपुलेशन में अठारहवें नंबर पर है। अब बात करते हैं डेंसिटी की। डेंसिटी क्या होता है कि भाई एक किलोमीटर क्षेत्रफल के अंदर कितने लोग रहते हैं। तो पूरे भारत में जो रहते हैं एक किलोमीटर के अंदर वो तीन सौ बयासी रहते हैं। कितने रहते हैं? तीन सौ बयासी रहते हैं। तो हरियाणा में कितने रहेंगे? हरियाणा में वो रहते हैं पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति रहेंगे, जो क्षेत्रफल के हिसाब से आपने देखा था अठारहवें नंबर, इक्कीसवें नंबर पे था। जनसंख्या के हिसाब से कौन से नंबर पे था? जनसंख्या के हिसाब से भारत में जो सबसे बड़ा देखा था राज्य आपने वो यूपी था जनसंख्या के हिसाब से। और हरियाणा कौन से नंबर पे था? अठारहवें पे। और डेंसिटी देखेंगे आप, जनसंख्या घनत्व होता है एक किलोमीटर बताया, तो हरियाणा का जनसंख्या घनत्व कितना है? पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति किलोमीटर स्क्वायर व्यक्ति आता है। तो यह कह सकते हैं यहाँ आपने देखा चौदह सौ अस्सी व्यक्ति स्क्वायर मील भी कह सकते हैं। अगर किलोमीटर में आए तो पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति किलोमीटर आ रहा है, अगर स्क्वायर मील में कहे तो मतलब एक स्क्वायर मील में कितने लोग आते हैं, वो 1480 आते हैं। इसके हिसाब से हरियाणा जो बनता है भारत का, वो ग्यारहवें नंबर का राज्य बनता है। तो पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा कहाँ पर है भारत में देखा जाए तो वो बिहार में आता है पॉपुलेशन डेंसिटी। उसके हिसाब से बिहार नंबर वन है इंडिया में, तो हरियाणा कौन सा है, नंबर ग्यारह है। तो जनसंख्या घनत्व में हरियाणा ग्यारहवें नंबर पर है। तो यहाँ पर देखा आपने हरियाणा जनसंख्या के हिसाब से और फिर एरिया के हिसाब से, घनत्व के हिसाब से कौन कौन से नंबर पर है। पहला बनता है एरिया 21 नंबर पे आता है, जो राजस्थान पहले नंबर पे है। दूसरे नंबर पे पॉपुलेशन में जो यूपी आता है, हरियाणा अठारहवें नंबर पे है। और डेंसिटी में जो बिहार पहले नंबर पर आता है तो हरियाणा ग्यारहवें नंबर पर है। तो दोस्तों अगली वीडियो हम आपके लिए बहुत जल्द लेकर आएंगे, वो haryana geography स्पेशल सीरीज रहेगा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने इंडियन ज्योग्राफी के लिए जो NCERT कवर किया है आपके HCS एग्जाम को स्पेशल देखते हुए, वहाँ पर लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद।